है वेल्कम गाइस तो आज हम माइन्ट्राफ्ट खिलने वाले हैं और इस पहाड़ पर हम एक हाउस बनाएंगे तो चलो हम अंदर से देख लेते ओके तो यह ठीक है तो अभी हम यहाँ पर पॉबल स्टोन से एक स्क्वेर शेप बना देंगे तो यह स्क्वेर शेप में हमारा हो गया अभी हम नीचे कॉंक्रिट लगा देते हैं वाइट कॉंक्रिट लगा देते हैं और यह आजू बाजू का सब खोड़ देते हैं ठीक है तो अभी पहले सब खोड़ लेते हैं जल्दी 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 सब तोड़ देते हैं ओके कोई बहुत बड़ी सी गुफा थी तो मुझे यह चलते चलते दिख गया है तो मैंने सोचा कि यहाँ पर एक हील हाउस बना दे तो चलो यहाँ पर वाइट कॉंक्रिट पूरा लगा देते हैं नीचे ओके तो यह ठीक लग रहा है तो यह साइड में भी वाइट कॉंक्रिट लगा देते हैं इस साइड में भी लगा देते हैं ओके तो हमें पूरा का पूरा रूम वाइट कॉंक्रिट से कवर करना है तो चलो हम यह जल्दी जल्दी काम फिनिश करते हैं तो चलो अभी छट भी कंप्लीट होने ही वाली है तो उपर का काम अभी हो गया हमारा खतम तो अब यह साइड में जो जो पत्तर है इनको हटा कर हम यहाँ पर वाइट कॉंक्रिट लगा देते हैं ठीके तो एक ग्रैवल की जगा पर भी हम वाइट कॉंक्रिट लगा देते हैं तो देखो यह कुछ पूरा ही होने वाला है ठीक है तो देखो यह ऐसा दिखेगा वाइट कॉंक्रिट के पूरा होने के बाद हम यहाँ पर उपर स्लैब लगा देते हैं उपर हम स्लैब इसलिए लगा रहे क्योंकि हम यहाँ पर हमारा बेड लगाएंगे तो यह अभी ठीक दिख रहा है तो यहाँ पर रोशनी होने के लिए हम यहाँ इस साइड में तोड़ देते थोड़ा सा यहाँ पर भी वाइट कॉंक्रिट लगा दिये हुआ अब्हीं हम यहाँ नेदर रैक लगा देंगे और इनको जला देंगे और इनको काच से कवर कर देंगे ठीक है यह कर दिया हम ने तो देख हो यहाँ पर एकदम अच्छा बोन फायर जीसा दिख रहा है तो यहाँ पर हम हमारी लाइबरेरी बनाएंगे तो यह सब भॉक वाइट कॉंक्रेट की जगा हम यह बुक शेल्फ लगा देते है तो उपर भी लगा देते है और हम हमारा बुक شेल्फ कम्पलीट कर देते है तो हमारी library हो गई complete यह कुछ ठीक नहीं दिख रहा है इसको तोड़ देते हैं और यहाँ पर ladder लगा कर हम slap को यहाँ लगा देते हैं और यहाँ पर complete कर देते हैं तो यह ऐसा दिखेगा तो यहाँ पर चेस्ट हम रख देते हैं दो साधी चेस्ट और एक एंडर चेस्ट अभी यहाँ पर भी रोश्णी के लिए हम उपर जैसा बनाया था वैसा ही हम यहाँ पर बनाएंगे तो हम इसको copper stone से हमने डग दिया और यहाँ पर ने direct लगा कर उसे जला दिया और हम यहाँ पर glass pans लगादेंगे हम यहाँ पर लगा देते हैं और नीचे उतर कर इसके नीचे स्लैब लगा देते हैं चलो ठीक है तो यह स्लैब लगा देते हैं इसको भी तोड़ देते हैं और यह यहां पर लिख तो हब हमारा बेड़ी हम फोड़ा सा सरका देते हैं हमारा यही पर अच्छा लगेगा तो यहां पर दो-तिन टॉर्चेस भी लगा देते हैं यहां पर यह अच्छी नहीं लगीगी इसको इधर लगाते हैं ठीक है यही पर अच्छी यह लग रही है चलो नीचे उतरके देखते हैं गर को दिको तो गाइस हमारा गर ऐसा दिखेगा तो चलो हम सोग जाते हैं और एसे इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिए लाइक किजिए शेर किजिए कमेंट किजिए मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में